झारखण्ड में हो रहे विधानसभा चुनाव को लेकर गढ़वा जिले में आगामी 4 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐतिहासिक चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। बता दें कि ये गढ़वा जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पहली सभा होगी। वहीं सभा का आयोजन गढ़वा जिला मुख्यालय के गढ़वा रेहला रोड स्थित चेतना मैदान में होगा, जहां प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर भाजपा के सांसद Deepak Prakash, पलामू सांसद बीडी राम और जिलाध्यक्ष ठाकुर प्रसाद महतो सहित भाजपा के कई वरिष्ठ नेता मौजूद रहे। वहीं जिले के डीसी शेखर जमुवार, एसपी दीपक कुमार पांडे सहित कई अधिकारियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सभा स्थल की जानकारी ली और स्थल का जायजा भी लिया। राज्यसभा सांसद Deepak Prakash ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी का एक ऐतिहासिक कार्यक्रम 4 नवंबर को होने वाला है, उसी के निमित्त आज हम यहां स्थल का निरीक्षण करने आए हैं। उन्होंने कहा कि पूरे पलामू प्रमंडल में विरोधियों को भाजपा क्लीन स्वीप करेगी।
सब लोगों को ऊर्जा देने का वो काम करेंगे और हम सबको ही जानते हैं उनकी प्रेरणा से भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता को एक नई ऊर्जा मिलती है और देश एक विकसित भारत की ओर बढ़ता हुआ दिख रहा है। तो सब कार्यकर्ताओं के बीच में हमारे सांसद महोदय, हमारे उत्तर प्रदेश के सम्मानित मंत्री दयाशंकर जी, सब लोग हैं यहाँ पर। ऐसे पाथेय के रूप में बहुत लोग काम कर रहे हैं। हम तो एक कार्यकर्ता की भूमिका में आए हैं और सब लोगों का एक मत जो राय बनेगा वही राय पार्टी की भी राय। ये जनता पार्टी हो चाहे जनसंघ की उर्वरा भूमि रही है, और यहाँ पर जनसंघ में, जनसंघ के कालखंड में भी हम सब लोगों ने कई विधायक, कई सांसद को भी यहाँ पर जीतते देखा है। भारतीय जनता पार्टी के कालखंड में भी हमारे लंबे समय से यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को, भारतीय जनता पार्टी के कमल फूल को यहाँ की जनता का समर्थन और आशीर्वाद भी यहाँ मिला है। इसलिए।
वहीं कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण करने पहुंचे डीसी और एसपी ने कहा कि अभी सूचना मिल रही है कि शहर के चतना में पीएम नरेंद्र मोदी की चुनावी सभा संभावित है। हालांकि अभी प्रशासन के पास इसकी आधिकारिक सूचना नहीं है, लेकिन हम लोग अभी से तैयारी कर रहे हैं। आज स्थल का निरीक्षण किया गया है, आगे जैसे और जानकारी मिलेगी मीडिया से इसे साझा किया जाएगा। बता दें कि प्रधानमंत्री गढ़वा जिले में पहली बार इस सभा को संबोधित करेंगे, जो गढ़वा जिले के लिए ऐतिहासिक होगा। गढ़वा से अभय तिवारी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।